कि हाय हैलो नमस्य कैसे हो सब तोस्तों में आपका दोज्देश आज सुभर सुभर आपसे मिलने आया हूं मैं हर कवकट अलग- अलग आज एक आप से बताने के लिए मुझेसे उस् nella से संबंदित है इसलिए इस में हुद्री नीडियो करिए चूपल कर रहा हूं जो आज का विश्य है कि वह संबन दित है इसलिए यह मैं सुबह वीडियो कर रहा हूँ दोस्तों दोस्तों आज का विशे है morning walk चन्ना चन्ना एक सरल और आसान व्यायाव है जो मधुमेह और रुदय रोग जैसी गंभीर विमारियों को रोकने में मदद कर सकता है मौनिंग वॉप बहुत ही हमारे फाइदे मनें हमारे लिए रोज सुबह तक्रीबं 10 से 15 मिनिट पैदल चलने के फाइदों के बारे में अब हम जानेंगे कि इसके फाइदे क्या है पैदल चलना मौनिंग वॉप करना एक ऐसा व्यायाम है जिसे बिना किसी उपकरन से किया जा सकता है कोई उपकरन नहीं लगता हमें बस सुबह घर से बाहर निकरना है जल्दी अगर आप वजन बढ़ने से परिशान है तो आप रोजाना रोजाना दस से 15 मिनिट एक्ससाराइज कर सकते हैं व्यायाम कर सकते हैं चल सकते हैं इससे आपका वजन गंटूल में रहेगा दोस्तों रोज सुबह हर रोज सुबह 10-15 मिनिट चलने से शरीर को फिट और फूरतिला रहने में मदद मिलती है और हम तंदुरस रहते हैं सुबह चलने से शरीर को शुद्ध वाता बरण में ऑक्सिजन की पूरती होती है ओजूंद वायू हमें मिलता है जो सुबह मत्रा में होता है हड्यों की मजबूती के लिए जो विटामिन लगता है वो विटामिन डी सुबह की धूप से हमें मिलता है यह मांस्पेशियों को भी मजबूत करता है लगातार काम करने से ठकान जो होती है दिन बर वो ठकान होती नहीं वो बिश्कुल दूर हो जाती है बाग जाती है रोज सुबह चलने से चिड़चिड़ापन और तनाव मानसिक तनाव जो होता है वो कम होता है नियामित रूप आप रोज चलोगे तो वजन को संतोलित रखने में मदद करता है दोस्तो रोजाल चलने से शरीर की अनावशक चरबी जो होती है वो कम करने में मदद मिलती है अनावशक चरबी बिल्कुल कड़ जाती है नियामित रूप से चलने से मानस पेशियां जैसे मैंने कहा मजबूस होती है वैसे हमारी पचन शक्ती जो होती है वो भी बढ़ती है हर रोज मॉर्मिंग वाक करो इससे क्या होगा तो आपकी रोग प्रतिरोधक्षमता भी धीरे धीरे बढ़ने लगेगी जो लोग मॉर्मिंग वाक करते हैं हर रोज नियमी तुरूप से चलते हैं उन्हें दिल का दवरा पढ़ने की समस्या नहीं होती है विलकुर दिल का दवरा पढ़ने का डर महीं होता यह कॉलेस्ट्रॉल के स्तर को नियंतृत कर्मे में भी मदद करता है यह मॉर्मिंग वाक यह सुबह का चलना और जैसे की उच्च रगतदाव मदुमेह मोटापा सुजन पैरों में सुजन आती है और सबसे बड़ी बात हमारा मानसी तनाव इससे बचाने में यह मौनी को मदद करता है जो लोग नियामी दुरूप से चलते हैं उनमें दिल का दवरा पढ़ने से मुर्त्यू दर लगवक पचास प्रतिशत से कम होती है कई लोगों ने इस पर विचार किया है रोजामा चलने से फेपड़ों की कार्यक्षमता बढ़ाने में मदद मिलती है अभी मौनी कोंग भी चालो हो गया है आप भी शुरू करो चलने से अधिक मातरा में ऑक्सिजन हमें मिलती है और यह व्यायाम आपकी कार्य कुशलता को बढ़ाता है दोस्तों रोज सुबह सुबह चलने से ब्लड शुगर कंट्रोल में रहता है शुगर जो होती हमारे ब्लड में वो कंट्रोल में रह दिये आपको यह जानकारी कैसी लगी यह मौनिंग ओप के बारे में जरूर हमें कमेंड में बताए मुझे भी लगा कि मौनिंग ओप फाइदे मन है जो आपको मैं बताओ जादा से जादा लोगों उन तक यह शेर करो और बस दस पंदर मिनिट ही हमें चलना है ताकि आपके दोस्त को भी जानकारी वाइदे मन हो सकती है दोस्तों विभीन विशेयों पर यह जो जानकारी के वीडियो होते हैं यह मैं आपके सामने प्रस्तुत करता हूँ अगर आपको देखने होंगे तो अपना यूटूब चैनल है वो ज़रूर देखो सब्सक्राइब करो लाइक करो आपके प्रोथ साम के वज़े से ही मुझे उत्सा मिलता है बटा सकते हैं को आपको कौन से विशाय पर वीडियो साधर करना है कई लोगों के मुझे वं नंत्य सुझाओ आते हैं क्यासे विशेवम पर आप वीडियो करो तो कल ही मेरे दोसने भला रहे morning walk हम रोज ज़ाते तो मौनिंग वॉक पर बात कर आज मस्त धूप है इसलिए मैंने ये बात करने के लिए विडियो किया संपरक करें 992310647 कोई भी सुझाओ बताए अन्य विश्वम पर लिखे के विडियो भी आप देख सकते हो गैसे मैंने कहा दोस्तो इस जानकारी के बारे में अपनी प्रतिक्रिया हमें जरूर और जरूर बताए इसका हम स्वागत करते हैं और सबसे महत्वा पूरना बात यहाँ है कि ये जो विडियो केवल और केवल हमने एक सामान्य जानकारी के लिए बनाया है तद्ने लोगों का आप जो तद्ने बिखती है इसमें उनकी सलाह जरूर लिजिए क्योंकि विभिन संदर्वों के साथ ये जानकारी संकृत कहीं है तो आप जरूर अद्ने बिखती हों का भी सलाह जो है वो ले सकते और जरूर ले और सुबह का अगर करते हो तो बधाई हो और नहीं करते तो चल्दी से चल्दी शुरू करें और जैसे मैं हमेशा कहता हूँ खुश रहो मस्त रहो हस्ते रहो और ध्यान दो खुद पे हमारे परिवार पे और हमारे सेहत पे हमारे मानसिक आरोग्य पे धन्यवाद दोस्तों